आज हम करेंगे CBSE additional practice question mathematics standard class tenth 2023-24 का question number one. Okay, question number one में हमें कहा है which of the following could be the graph of the polynomial. हमें एक polynomial गिवन है और हमें ये आइडेंटिफाई करना है इन फोर ग्राफ में से कौन सा ग्राफ इस polynomial को रिप्रेजेंट करता है। तो जब भी बच्चा हमें कोई polynomial x की टर्म में दिया रहेगा ना, उसको हम y इज इक्वल टू करके लिख सकते हैं। ठीक है, जो हम x की वैल्यू डालेंगे ना, उससे हमें x की वैल्यू डालने पे हमें y की वैल्यू मिल जाएगी, तो इसलिए हम y इज इक्वल टू करके लिख सकते हैं। तो ध्यान दो बच्चा, अब जो ये ग्राफ है x एक्सिस को भी कट कर रहे हैं कुछ पॉइंट पे, कुछ पॉइंट पे y एक्सिस को भी कट कर रहा है। तो ठीक है, जब वो x एक्सिस को कट करता है ग्राफ, तो उस केस में y क्या रहता है, जीरो रहता है। तो इसलिए पहले हम y को जीरो रख के देखेंगे और x की वैल्यू निकालेंगे, फिर देखेंगे कि x की किस वैल्यू पे ग्राफ को कट करना चाहिए। ठीक है, तो देखते हैं x की वैल्यू क्या आती है, y को जीरो रखो आप, तो हमने इस y को जीरो डाल दिया। अब x की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, zero is equal to x minus one into x minus one लिख लेंगे, क्योंकि यहाँ पावर टू है और इधर x प्लस टू है। अब क्या करो बच्चा, एक बार x minus one is equal to zero रखो, देन सेकेंड ब्रैकेट में भी हमारे पास x माइनस वन है, उसको भी इक्वल टू जीरो रखो, और थर्ड ब्रैकेट x प्लस टू को भी जीरो रखो। ठीक है, तो x इज इक्वल टू इधर हमारे पास क्या आ जाएगा वन, इधर x इज इक्वल टू क्या आ जाएगा वन, और इधर x इज इक्वल टू हमें क्या मिलेगा माइनस टू। तो फर्स्ट टू केसेस में x की वैल्यू वन है, यानी कि ये x एक्सिस को एक तो वन पॉइंट पे कट करेगा जहां पर x वन है वहां पर कट करेगा, और दूसरा ये x एक्सिस को वहां कट करेगा जहां पर x माइनस टू है। तो जो इसके कोऑर्डिनेट होंगे ना x एक्सिस पे इस ग्राफ के, क्या होने चाहिए, एक तो वन कॉमा जीरो होने चाहिए, ठीक है, और दूसरा माइनस टू कॉमा जीरो होना चाहिए at x axis, at x axis ये होना चाहिए। ठीक है, अब देखते हैं कि कौन कौन से ग्राफ इस पॉइंट पे कट कर रहे हैं, वन कॉमा जीरो और माइनस टू कॉमा जीरो पे। तो फर्स्ट ग्राफ कट कर रहा है, अभी ऑप्शन ए वाला बना हुआ है, ठीक है, हो सकता है बाद में ये निगलेक्ट कर दें हम। तो और सेकंड भी वन कॉमा जीरो और माइनस टू कॉमा जीरो पे कट कर रहा है, थर्ड ग्राफ भी माइनस टू कॉमा जीरो और वन कॉमा जीरो पे कट कर रहा है, लेकिन जो फोर्थ ग्राफ है ना बच्चा, वो माइनस वन कॉमा जीरो और टू कॉमा जीरो पे कट कर रहा है, माइनस वन और टू पे कट कर रहा है एक्स एक्सिस को। सो यानी कि ऑप्शन डी वाला ग्राफ हमारा आंसर नहीं रहेगा, तो इसको हम निगलेक्ट कर देते हैं। अब इन बाकी जो तीन ग्राफ बचे, ग्राफ ए, ग्राफ बी और ग्राफ सी में से हमारा एक आंसर रहेगा। उसके लिए हम ये देखेंगे जो ये ग्राफ है वाई एक्सिस को जब कट करता है वहां पर एक्स क्या रहता है, जीरो रहता है, जीरो रहता है ना एक्स, जहां जहां ग्राफ वाई एक्सिस को कट कर रहा है वहां पर एक्स क्या है, जीरो है। तो अब हम एक्स को जीरो रख के देखते हैं और वाई की वैल्यू निकालते हैं। तो एक्स को जीरो रखेंगे तो एक्स की जगह zero minus one whole square आ जाएगा, ठीक है, और इधर जीरो प्लस टू हो जाएगा सेकंड ब्रैकेट में, और y is equal to zero minus one minus one whole square, okay, और जीरो प्लस टू इज टू, और माइनस वन into minus one positive one हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस और वन वन वन, और multiply by two equal to two. अब ये जो ग्राफ होगा ना इस polynomial का, वो वाई एक्सिस को जीरो कॉमा टू पे कट करना चाहिए। तो अब हम चेक करते हैं कि कौन सा ग्राफ बची हुई ऑप्शन में से, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी में से कौन सा ग्राफ वाई एक्सिस को जीरो कॉमा टू पे कट कर रहा है। देखो बच्चा, ऑप्शन ए वाला ग्राफ वाई एक्सिस को कहाँ कट कर रहा है, माइनस टू पे, जहां पर वाई माइनस टू है और एक्स जीरो है। वाई एक्सिस पे हमेशा एक्स जीरो रहेगा, तो जीरो कॉमा माइनस टू पे कट कर रहा है। लेकिन हमें वो ढूंढना है जो वो ग्राफ जो जीरो कॉमा टू पे कट कर रहा हो, तो इसलिए option A out of the option हो गया। अब सेकंड ऑप्शन बी देखते हैं, ये कहाँ कट कर रहा है, वाई एक्सिस को माइनस फोर पे, यानी जीरो कॉमा माइनस फोर पे, तो ये भी जीरो कॉमा टू पे नहीं कट कर रहा, सो ऑप्शन बी भी हमारा आउट ऑफ ऑप्शन हो गया। बचा ऑप्शन सी, तो ऑप्शन सी देखो कहाँ कट कर रहा है, वाई एक्सिस को टू पे कट कर रहा है, यानी कि जीरो कॉमा टू कह सकते हैं कि जीरो कॉमा टू पे कट कर रहा है, तो हमें यही वाला ग्राफ चाहिए था। ये एक्स एक्सिस को माइनस टू कॉमा जीरो पे कट कर रहा है, देखो ये वाला पॉइंट भी सेटिस्फाई हो रहा है, वन कॉमा जीरो वाला पॉइंट भी सेटिस्फाई हो रहा है, और third point zero comma two भी सेटिस्फाई हो रहा है। तो इसमें तीनों पॉइंट्स हमारे सेटिस्फाई हो रहे हैं, तो इसका मतलब हमारा आंसर जो है ना ऑप्शन सी रहेगा। So option C is our answer.